हेलो दोस्तों, आज हम सीखेंगे अपने YouTube channel पर video upload karne का सही तरीका क्या है। फ्रेंड्स, इस टॉपिक पर वीडियो तो आपको बहुत सारी मिल जाएंगी और व्यूज़ भी आपको मिलियन में देखने को मिल जाएंगे, पर सवाल ये आता है दोस्त कि आपके वीडियो पर व्यूज़ क्यों नहीं आते, आपके चैनल पर सब्सक्राइबर नहीं है। तो फ्रेंड्स, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आगे वीडियो में आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। आप फ्रेंड्स विश्वास नहीं करोगे, आपकी ही तरह हमने भी अपना चैनल चार से पाँच महीने पहले स्टार्ट किया था और आज हमारा क्राइटेरिया लगभग कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो साठ सब्सक्राइबर बचा हुआ है और चवालीस घंटे वॉच टाइम बचा हुआ है और बाकी का कंप्लीट हो चुका है। आप फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हो। इतनी जल्दी फ्रेंड्स कैसे हो गया, क्योंकि हमारे चैनल पर जो अट्ठाईस दिन में व्यूज़ आता है वो पच्चीस हज़ार से प्लस आता है और वॉच टाइम एक हज़ार घंटे के आसपास आता रहता है। आपको फ्रेंड्स अपना चैनल कैसे ग्रो करना है इस वीडियो में आगे सब कुछ बात करने वाले हैं। ऐसा तरीका आपको बताऊंगा जहां से आप अपनी वीडियो को वायरल भी कर सकते हो और अपने चैनल पर सब्सक्राइबर भी बढ़ा सकते हो। तो फ्रेंड्स वीडियो दो मिनट लंबा हो सकता है, लेकिन आज आपको बहुत कुछ सिखा के जाऊंगा। तो चलो फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। अगर हमारे चैनल पर नए हो तो Anshu sky चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना है और वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो आप कहीं से भी अपलोड कर सकते हो, क्रोम ब्राउज़र से भी अपलोड कर सकते हो या यूट्यूब एप्लीकेशन से भी अपलोड कर सकते हो। लेकिन जो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है कि उस वीडियो को अपलोड करते समय उस वीडियो में मटेरियल क्या-क्या यूज करते हो, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अपनी वीडियो को क्रोम ब्राउज़र से अपलोड करो, क्योंकि वहाँ पर आपको कुछ एडवांस फीचर्स मिल जाते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है studio dot youtube dot com. यहाँ पर नीचे क्लिक नहीं करना है, आपको पूरा लिखना है और मिलाकर लिखना है, नहीं तो आप किसी दूसरी साइट पर चले जाओगे। आपको इस तरीके से लिखना है और लिखने के बाद में आपको सर्च कर देना है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपके चैनल का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको डेस्कटॉप साइट पर लगा लेना है। video upload karne के लिए आपको यहाँ पर थोड़ा सा जूम करना है और यहाँ पर आपको देख लेना है आपके चैनल की प्रोफाइल पिक्चर है या किसी और चैनल की प्रोफाइल पिक्चर है, एक बार वेरीफाई कर लेना है। और यहाँ पर आपको क्रिएट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको अपलोड वीडियो का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको यहीं से वीडियो को अपलोड करना है, ये ध्यान से देखना है और अपलोड वीडियो पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपके सामने सेलेक्ट फाइल का ऑप्शन आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक करके फाइल पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी वीडियो एल्बम में मिल जाएगी या फिर वीडियो में मिल जाएगी, आपके फ़ोन में कहाँ पर है देख लेना है और यहाँ से अपलोड कर देना है। मैं यहाँ पर वीडियो पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है जिस वीडियो को आप अपलोड करना चाहते हो और यहाँ पर आपकी video upload होने लगेगी। अब दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा।
अब यहीं से आपको टैग, टाइटल, डिस्क्रिप्शन सब कुछ यहीं से लिखना है और इम्पोर्टेंट सेटिंग भी यहीं से करना है। कैसे करोगे अभी आपको सब कुछ बताऊंगा, बस वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। जब तक फ्रेंड्स हमारी video upload हो रही है तब तक हम टाइटल और डिस्क्रिप्शन को लिख लेते हैं। टाइटल आपको यहाँ पर लिखना है, पहले इसको बैक कर देना है। अब यहाँ पर उस टाइटल को लिखना है जिस टॉपिक पर आपने वीडियो बनाई है। जैसे मेरी वीडियो का टॉपिक है व्यूज कैसे बढ़ाएं, तो फ्रेंड्स हम यहाँ पर लिख लेंगे व्यूज कैसे बढ़ाएं। अब ये कीवर्ड्स आपको कहाँ से लेना है, जो आपकी वीडियो भी YouTube सर्च में जाए। जब भी कोई आपकी वीडियो को सर्च करे तो आपकी वीडियो लोगों तक पहुँचे ताकि वो देख सकें। ऐसे कीवर्ड्स आपको कहाँ पर मिलेंगे, आपको टेंशन नहीं लेना है, सब कुछ बताऊंगा वीडियो में। आपको यहाँ पर जो बटन दिख रही है बीच वाली, आपको यहीं से कट कर देना है। अब आपको अपना YouTube एप्लीकेशन ओपन कर लेना है और यहाँ आपको प्रोफाइल पिक्चर पर क्लिक करना है और यहाँ पर टर्न ऑन इनकॉग्निटो मोड लिखा हुआ मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपका बिल्कुल फ्रेश पेज ओपन हो गया है। आपको यहीं से कीवर्ड्स को सर्च करना है और जब इसको दोबारा से सही करना होगा तब आपको इसी पर फिर से क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको इसको ऑफ कर देना है। आपका पहले की तरह ओपन हो जाएगा। अब यहाँ तक फ्रेंड्स आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अब हम समझते हैं टाइटल के लिए कीवर्ड्स को कैसे लेना है। आपको यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको उस टॉपिक को सर्च करना है जिस टॉपिक पर आपने अपनी वीडियो को बनाया है। जैसे मेरा टॉपिक है व्यूज कैसे बढ़ाएं, तो हम यहाँ पर लिखेंगे व्यूज कैसे। देखिए फ्रेंड्स, हमने सिर्फ इतना लिखा है व्यूज़ और नीचे लिखकर आ गया है व्यूज कैसे बढ़ाएं। अब लोग यहाँ पर सर्च नहीं करेंगे, नीचे वाले पर क्लिक कर देते हैं और यहीं से वीडियो को देख लेते हैं। और जिन लोगों ने इस कीवर्ड्स को यूज किया था उनकी वीडियो सर्च में आ जाती है और वीडियो को वो लोग वॉच कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स आपको समझ में आ रहा होगा कि इसी तरह हमें भी अपनी वीडियो में टैग लगाना है। अब आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको टच कर देना है और यहाँ पर थोड़ी देर दबा के रखना है और यहाँ से कॉपी कर लेना है। आपका कीवर्ड कॉपी हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको बीच वाली बटन से कट कर देना है। अब यहाँ पर जो आपको तीन लाइनें वाली बटन दिख रही है, आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको क्रोम पेज को ओपन कर लेना है जिस पेज पर आपकी video upload हो रही थी, और यहाँ पर आपको उसी कीवर्ड्स को टाइटल में पेस्ट कर देना है। थोड़ा सा दबा के रखना है और पेस्ट का ऑप्शन आ जाएगा, आपको इसी पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको एक डंडा सा लगा देना है। अब आपको फ्रेंड्स कीवर्ड को इंग्लिश में और लगाना है। आपका जिस भी टॉपिक है उस टॉपिक को आपको एक बार इंग्लिश में और कीवर्ड को लगाना है। जब भी कोई आपकी वीडियो को हिंदी में सर्च करेगा फिर भी आपकी वीडियो दिखाई देगी, और जब कोई इंग्लिश में सर्च करेगा तब भी आपकी वीडियो दिखाई देगी।
इंग्लिश में कीवर्ड्स लगाने के लिए सेम प्रोसेस है। यहाँ थ्री लाइन वाली बटन पर क्लिक करना है और यहाँ से यूट्यूब पेज को ओपन कर लेना है और यहाँ पर अपने टॉपिक को इंग्लिश में सर्च कर लेना है। मैं कर लेता हूँ how to, यहाँ पर देखिए आ गया है, इसी पर क्लिक कर देना है और यहाँ से कीवर्ड्स को कॉपी कर लेना है और उसी पेज से जाकर आपको वहाँ टाइटल में पेस्ट कर देना है इस तरीके से। और इसी तरीके से एक कीवर्ड्स को और लिख लेना है, जैसे मैंने लिखा है यूट्यूब पर व्यूज कैसे बढ़ाएं। आपको अलग-अलग तरीके से लिखना है। बस आपका टाइटल कंप्लीट हो चुका है। इससे ज़्यादा बड़ा लिखोगे तो फ्रेंड्स यहाँ पर नहीं लिख पाएगा, क्योंकि यहाँ पर 100 लेटर ही लिख सकते हो। अब दोस्तों अगला स्टेप है, इसी टाइटल को कॉपी कर लेना है और यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर देना है। जी हाँ दोस्तों, अपने टाइटल को एक बार डिस्क्रिप्शन में ज़रूर लिखना है और यहाँ पर पेस्ट कर देना है। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्पेस देना है और यहाँ पर अपने हिसाब से आप डिस्क्रिप्शन लिख सकते हो या जो वीडियो के बारे में बताया है उसके बारे में भी लिख सकते हो। अगर आप हमारी तरह डिस्क्रिप्शन लिखना चाहते हो तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देखिए, मैंने फ्रेंड्स पहले से डिस्क्रिप्शन वर्ड्स को नोट्स में लिख रखा है, मैं आपको भी दिखा देता हूँ। इस तरह से मैंने अपनी डिस्क्रिप्शन को लिख रखा है और यहीं से हर वीडियो में मैं अपनी डिस्क्रिप्शन को कॉपी करके वहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ, तो मुझे बार-बार लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो फ्रेंड्स आपको भी एक बार अच्छी तरीके से साफ-साफ डिस्क्रिप्शन को लिख लेना है ताकि आपको बार-बार लिखने की ज़रूरत ना पड़े। लिखना कैसे है यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर लिख लेना है वेलकम टू माय डिस्क्रिप्शन और यहाँ पर Watch Next video लिख देना है और यहाँ से अपनी वीडियो की लिंक दे देना है और यहाँ पर Follow Me On लिख देना है और यहाँ पर अपने सोशल मीडिया के लिंक को यहाँ पर दे देना है और यहाँ पर हैशटैग लगाना है और यहाँ पर आपको Your Queries को लिखना है। अगर आपने अपनी वीडियो में किसी की पिक्चर या किसी की वीडियो क्लिप को यूज किया है तो फ्रेंड्स आप ये वाला डिस्क्लेमर भी लगा सकते हो। अगर आपने नहीं यूज किया है तो आप इसको हटा भी सकते हो। और यहाँ पर आपको थैंक्स फॉर वॉचिंग लिख देना है। आपकी डिस्क्रिप्शन भी कंप्लीट हो जाएगी, बार बार का झंझट ही ख़त्म हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसको कॉपी करके हम डिस्क्रिप्शन लगा लेते हैं, आपको भी इसी तरह से लगा लेना है, यहाँ पर पेस्ट कर देना है। देखिए दोस्तों, अगर आपको अपनी वीडियो को वायरल करना है तो फ्रेंड्स आपको थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ेगी, तभी आप यूट्यूब से पैसा कमा सकते हो। अगर आपने आज का वीडियो पूरा देख लिया तो आपको इधर-उधर भागने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अभी तो आपको अपनी वीडियो में हैशटैग और लगाना है, मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग करनी है। कैसे करोगे आपको अभी नीचे सब कुछ बताऊंगा, बस आप वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। और यहाँ पर आपको हैशटैग लगाना है। पहला हैशटैग हमारा लगा हुआ है अंशु, दूसरा हैशटैग व्यूज लगा लेता हूँ और तीसरा हैशटैग व्यूज कैसे बढ़ाएं और चौथा हैशटैग मैं ये वाला लगा लेता हूँ। आप अपने टॉपिक के हिसाब से यहाँ पर हैशटैग लगा सकते हो। जिस टॉपिक पर आपने वीडियो बनाई है उससे रिलेटेड आप यहाँ पर हैशटैग लगा सकते हो।
अब आपको फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आना है और यहाँ से आपको अपने वीडियो का थंबनेल लगाना है। थंबनेल लगाने के लिए आपको यहाँ पर अपलोड थंबनेल पर क्लिक करना है और ब्राउज में चले जाना है और यहाँ पर एल्बम पर क्लिक करना है। अपने थंबनेल को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है, आपका थंबनेल लग जाएगा। अब यहाँ पर आपको शो मोर का एक ऑप्शन दिख जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्लाइड डाउन करना है और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान से समझना है। अगर आप बच्चों के लिए वीडियो बनाते हो तो आपको यहाँ पर ऊपर वाले पर टिक लगा देना है। अगर आप बच्चों के लिए वीडियो नहीं बनाते हो तो आपको नो पर क्लिक कर देना है। इसमें आपकी वीडियो को सभी लोग देख सकते हैं। अब आपको एज रिस्ट्रिक्शन का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसमें आपको नो पर क्लिक कर देना है। अगर आपने अपनी वीडियो में कोई पेड प्रमोशन किया है तो आपको यहाँ पर टिक लगा देना है। अगर आपने कोई प्रमोशन नहीं किया है तो आपको ऐसा ही छोड़ देना है। अब आपको यहाँ पर नीचे आना है और यहाँ पर आपको टैग का ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको टैग लगाने हैं इस तरीके से। बड़े-बड़े क्रिएटर भी टैग लगाते हैं इसी तरीके से, जिससे आपकी वीडियो सर्च इंजन में रैंक करती है। सबसे मेन काम तो यही है। यहाँ पर आपको इस तरीके से टैग लगाने हैं कि आपकी वीडियो को किस किस तरीके से लोग सर्च कर सकते हैं। आपको अलग-अलग तरीके से टैग लगाने हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो हमने अलग-अलग तरीके से टैग को यहाँ पर लिखा हुआ है। व्यूज कैसे बढ़ाएं, व्यूज बढ़ाने का तरीका, व्यूज कैसे बढ़ाएं 2023, व्यूज नहीं आ रहा है तो क्या करें। इसी तरीके से आपको भी अलग-अलग तरीके से टैग लगाना है। किसी भी प्रकार से लोग सर्च करें, बस आपकी वीडियो आनी चाहिए। मैं भी यहाँ पर लगा लेता हूँ, फिर आपको आगे बताता हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने टैग्स लगा लिए हैं, आपको इसी तरह से लगाना है। यहाँ पर देख लो, यहाँ तक फ्रेंड्स आपका क्लियर हो गया। अब आगे समझते हैं। अगर आप चाहते हैं कि हमारी वीडियो क्लिप कोई दूसरा व्यक्ति यूज कर सकता है तो फ्रेंड्स आपको अलाउ कर देना है। अगर नहीं चाहते हैं तो फिर नो पर ही रहने देना है। अगर आप अपनी वीडियो की लाइक शो करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर टिक लगा देना है। अगर नहीं चाहते हो तो फिर नो कर देना है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स हमारी video upload हो चुकी है, आप यहाँ पर देख सकते हो। अब आपका सारा काम कंप्लीट हो चुका है, बस आपका एक काम बाकी रह गया है और उसको भी फटाफट कर लेते हैं। आपने जो टैग यहाँ पर लगाए हुए थे उन सारे टैग को कॉपी करके आपको यहाँ पर आना है और क्यूरीज में आपको पेस्ट कर देना है इस तरीके से। अब आपका काम कंप्लीट हो चुका है। अब आपको एक बार सारा प्रोसेस चेक कर लेना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर जूम करना है और यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है।
अब आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आ जाएगा। अब यहाँ पर आप तीन चीज़ें ऐड कर सकते हो, सबटाइटल ऐड कर सकते हो, End screen ऐड कर सकते हो जो वीडियो के एंड में इस तरह से दिखाई देती है, और यहाँ से आई बटन को ऐड कर सकते हो जो वीडियो में इस तरह से दिखाई देती है। अगर आप End screen लगाना चाहते हो तो फ्रेंड्स यहाँ पर आई बटन में एक वीडियो आ रही है, इस पर क्लिक करके आप देख सकते हो। अगर आपको नहीं लगाना है तो फ्रेंड्स आपको छोड़ देना है। मैं आपको आई बटन लगाना सिखा देता हूँ सिर्फ एक मिनट के अंदर। आपको यहाँ ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आप जहाँ भी आई बटन को लगाना चाहते हो इस लाइन को वहाँ पर आपको सेट कर देना है इस तरीके से, और यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ वीडियो पर क्लिक करना है। जिस भी वीडियो को आप लगाना चाहते हो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से सेव कर देना है, आपकी आई बटन लग जाएगी। और यहाँ पर आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको एक बार चेक कर लेना है कि कोई कॉपीराइट तो यहाँ पर नहीं है, नो इशूज फंड लिखा हुआ है तो फ्रेंड्स आपके वीडियो पर कोई भी कॉपीराइट नहीं है। और फिर से यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पर आपको एक बात बहुत ध्यान से समझना है, यही लास्ट स्टेप बचा हुआ है। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, प्राइवेट, अनलिस्टेड, पब्लिक। इनका मतलब है अगर आप प्राइवेट पर क्लिक करके वीडियो को अपलोड करते हो तो फ्रेंड्स आप अपनी वीडियो को खुद ही देख सकते हो, आपके अलावा कोई दूसरा व्यक्ति नहीं देख सकता है। अगर आप अपनी वीडियो को अनलिस्टेड पर क्लिक करके अपलोड करते हो, अगर उसमें कोई भी गलती होगी तो आप उसको दोबारा से सही कर सकते हो। अगर आप पब्लिक पर सिलेक्ट करके वीडियो को अपलोड करते हो तो फ्रेंड्स आपकी सीधी एक बार में ही वीडियो पब्लिक हो जाएगी। पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को अनलिस्टेड पर रखें, इसके बाद में आपको पब्लिक करना है। कैसे करना है अभी मैं आपको बताऊंगा। आपको अनलिस्टेड को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से आपको नेक्स्ट कर देना है। अब आपकी video upload हो चुकी है, यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हो। अब आपको पब्लिक कैसे करना है, आपको यहाँ से कट कर देना है। अगर आपके फ़ोन में वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन नहीं है तो आपको प्ले स्टोर से जाकर Y T studio application download कर लेना है और इंस्टॉल करके आपको ओपन कर लेना है। और यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। आपको कंटेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जो आपने अभी video upload की थी वो आपके सामने फर्स्ट नंबर पर दिखाई देगी। आपको इस वीडियो पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको एक पेंसिल का आइकन दिख जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ से आप अपनी वीडियो को दोबारा से चेक कर सकते हो। अगर उसमें कोई भी गलती है तो आप अभी सही कर सकते हो। अब आपको पब्लिक करने के लिए यहाँ अनलिस्टेड पर क्लिक करना है और यहाँ पर पब्लिक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ से आपको बैक आ जाना है और यहाँ से आपको सेव कर देना है, आपकी वीडियो पब्लिक हो जाएगी। यहाँ पर विजिबिलिटी में देख सकते हो आपकी वीडियो पब्लिक हो चुकी है। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हो आप हमें कमेंट करके बता सकते हो।
तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना। इस तरह की और नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए Anshu sky चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।